कोरोना संक्रमण की वजह से देश में लगे लॉकडाउन के बीच रेलवे ने लोगों के लिए 1 जून से ट्रेनों का परिचालन शुरू कर दिया जाएगा। इसके लिए रेलवे ने उन 100 जोड़ी यात्री ट्रेन की सूची जारी की जिनको चलाया जाएगा। इनमें दुरंतो, संपर्क क्रांति, जनशताब्दी और पूर्वा एक्सप्रेस जैसी लोकप्रिय ट्रेनें भी शामिल हैं। 1 जून से चलने वाली इन ट्रेनों के लिए 21 मई से रिजर्वेशन शुरू हो गए हैं। इसके लिए एडवांस रिजर्वेशन की अवधि अधिकतम 30 दिन रहेगी। आइए आपको बताते हैं 1 जून से शुरू हो रही ट्रेनों में बिहार के लिए कौन-कौन सी ट्रेनें हैं। दानापुर से बेंगलुरु तक उदयन एक्सप्रेस, नई दिल्ली से राजगीर तक श्रमजीवी एक्सप्रेस, नई दिल्ली से राजेंद्र नगर संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस, आनंद विहार से मोतिहारी चंपारण तक सत्याग्रह एक्सप्रेस, दानापुर से सिकंदराबाद तक दानापुर सिकंदराबाद एक्सप्रेस, पुरी से नई दिल्ली तक पुरुषोत्तम एक्सप्रेस, अहमदाबाद से दरभंगा तक साबरमती एक्सप्रेस, सूरत से छपरा तक ताप्ती गंगा एक्सप्रेस, पटना से लोकमान्य तिलक तक पटना लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस, सहरसा से नई दिल्ली तक वैशाली एक्सप्रेस, हावड़ा से नई दिल्ली तक पूर्वा एक्सप्रेस, मुंबई से पाटलिपुत्र तक लोकमान्य तिलक पाटलिपुत्र एक्सप्रेस, मुजफ्फरपुर से आनंद विहार तक सप्तक्रांति एक्सप्रेस, रक्सौल से आनंद विहार तक सत्याग्रह एक्सप्रेस, अमृतसर से जयनगर तक शहीद एक्सप्रेस, अमृतसर से जयनगर तक सरयू यमुना एक्सप्रेस, डिब्रूगढ़ से दिल्ली तक ब्रह्मपुत्र मेल, पुणे से दानापुर तक पुणे दानापुर एक्सप्रेस, अहमदाबाद से पटना तक अजीमाबाद एक्सप्रेस, अहमदाबाद से मुजफ्फरपुर, शालीमार से पटना तक दुरंतो एक्सप्रेस, हावड़ा जंक्शन से पटना जंक्शन तक जनशताब्दी एक्सप्रेस, पटना से रांची तक जनशताब्दी एक्सप्रेस, बांद्रा टर्मिनल से मुजफ्फरपुर तक अवध एक्सप्रेस, दरभंगा से नई दिल्ली तक बिहार संपर्क क्रांति एक्सप्रेस। जानकारी के मुताबिक इन ट्रेनों में एसी और नॉन एसी दोनों तरह के कोच होंगे जो पूरी तरह आरक्षित होंगे। इन ट्रेनों में कोई भी कोच अनारक्षित नहीं होगा। साथ ही इन ट्रेनों का किराया सामान्य होगा। बता दें कि इन ट्रेनों के लिए ई टिकट IRCTC की वेबसाइट या मोबाइल ऐप से ही जारी किए जाएंगे। इनके लिए आरक्षण केंद्रों या रेलवे स्टेशनों से कोई टिकट जारी नहीं होंगे। वेटिंग टिकट लेने वालों को ट्रेन में चढ़ने की अनुमति नहीं होगी। इन ट्रेनों के लिए कई अनारक्षित टिकट नहीं जारी किए जाएंगे और न ही ट्रेन पर सवार होने के बाद कोई टिकट दिया जाएगा। Bureau report, Punjab Kesari TV.